नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग बायोलॉजी डिस्कस कर रहे थे RRB NTPC और GROUP-D exam के लिए। तो अभी तक देखिए जितने भी लेक्चर्स हमने कवर किया हुआ है बायोलॉजी का, तो हमने इसका एक अलग से प्लेलिस्ट बना दिया है। तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना तो वहाँ पे आपको इसका लिंक मिल जाएगा। तो आप लोग जो है वहाँ से जाकर सारे प्रीवियस वीडियो को आप लोग देख सकते हैं। और इसके अलावा हमने इसका एक पूरा कंप्लीट pdf notes भी आपको प्रोवाइड किया हुआ है, जिसमें कि आपको पूरे कंप्लीट नोट्स आपको मिल जाएंगे और साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आपको मिल जाएंगे। जो भी टॉपिक्स हमने आपको कराए हुए क्लास में, तो वो सारे के सारे आपको इसमें मिल जाएंगे और साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी इंक्लूड हमने इसमें किया हुआ है। तो उसका भी देखिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो वहाँ जाकर आप लोग pdf को जो है बाई कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का क्लास। तो देखिए हम यहाँ पे जो है सबसे पहले टॉपिक्स का रिव्यू करते हैं हम लोग। तो देखिए हमने आपको जो है बेसिक से आपको स्टार्ट कराया था और अभी तक जो है हमने ये सारे टॉपिक्स को पूरा कंप्लीट कर लिया है, बेसिक से लेके ह्यूमन फिजियोलॉजी में आपका जितने भी टॉपिक्स थे। और इसके अलावा जो बॉटनी से आपका था, तो इसमें जो प्ला-, आपका बॉटनी में जितने प्लांट किंगडम, टिश्यू के प्लांट हार्मोन डिजीज या फिर टिश्यू होते हैं, मॉर्फोलॉजी फोटोसिंथेसिस होती है, तो ये सारे टॉपिक्स को हमने पूरा कवर कर लिया है। तो ये भी आपका एक मेजर इंपॉर्टेंट टॉपिक था, तो जो कि आपका पूरा हो चुका है। और अब जो है हम लोग जूलॉजी पार्ट में इंटर करेंगे। इसमें हम लोग देखेंगे ANIMAL KINGDOM से रिलेटेड। तो ये टॉपिक आपका उतना ज़्यादा लंबा नहीं है, इसको हम लोग एक दो तीन लेक्चर में ही फिनिश कर देंगे, जिसमें कि हम लोग स्टडी करेंगे ANIMAL KINGDOM के बारे में, एनिमल टिश्यू CLASSIFICATION और रिप्रोडक्शन के बारे में। तो ये जो है आपका सारा चीज़ जल्दी कवर आपका हो जाएगा। तो बाकी ये सारे टॉपिक ऑलरेडी कवर कर लिया है, तो इसका प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ जाके आप लोग इन सारे टॉपिक्स को आप लोग देख सकते हैं। तो आज हम लोग इसमें देखेंगे ANIMAL KINGDOM के बारे में। और देखिए जो ANIMAL KINGDOM है तो इसको किस तरीके से क्लासीफाई किया गया हुआ है और फिर इसके फर्दर जो है किस तरीके से हम लोग कैटेगराइजेशन करके स्टडी किए जाते हैं, तो ये सारा चीज़ हम लोग इसमें देखेंगे। तो देखिए जो ANIMAL KINGDOM आपका है, तो इसको मेनली दो ब्रॉड कैटेगरी में डिवीजन किया गया। एक आपका होते हैं कि जिसमें कोर्डेटा आपका आता है, कोर्डेटा होते हैं जिसमें कि वर्टिब्रेट्स होते हैं, और दूसरे होते हैं नॉन कोर्डेटा टाइप के, तो जिसमें कि ये जो वर्टिब्रेट्स होते हैं ना, तो वो नहीं होते इनमें, यानी कि इनको बोला जाता है इनवर्टिब्रेट्स बोले जाती है। तो मेनली जो आपका वर्टिब्रेट जो रहता है ना, तो वर्टिब्रेट ये देखिए ये होता है बैकबोन, यानी कि जो बैकबोन रहता है आपका, इस तरीके का स्ट्रक्चर आपके रहती है ये, तो उनको बोला जाता है कि वो जो है कोर्डेटा है, यानी कि जिसमें कि इस तरीके का आपका रहता है बैकबोन प्रेजेंट रहेगी। और देखिए जो ये बैकबोन आपका रहता है यहाँ पे, जिसको हम लोग वर्टिब्रेट्स हम लोग बोलते हैं यहाँ पे, तो ये जैसे जैसे टाइम पास होता है, यानी कि टाइम पासेस होते रहती है, लाइफ जैसे पास होते रहती है, तो ये जो रहता है यहाँ पे जो बैकबोन रहती है तो वो रिजिड हो जाता है और स्टार्टिंग में ये सॉफ्ट रहता है, बाद में ये रिजिड का शेप ले लेता है, यानी कि ये जो है स्ट्रांग हो जाती है। तो इसमें देखिए कोर्डेटा में आप आते हैं सभी चीज़ आ जाएंगे, जितने भी जैसे मैमल्स आते हैं, जैसे कि इसके अलावा रेप्टाइल्स और एप्स हो जाएंगे, ये सारे चीज़ आते हैं कोर्डेटा के अंदर में। तो आप सभी में जो है ये चीज़ आप पाइएगा, यानी कि जो वर्टिब्रेट रहती है, बैकबोन रहती है, इन सभी में पाई जाती है।
एग्जाम्पल आपका हो गया स्नैक हो गया, बर्ड हो गया और ह्यूमन हो गया। तो इनको देखिए फर्दर क्लासीफाई किया गया है इनको फॉलोइंग सीरीज में, और यही सीरीज में हम लोग इसको स्टडी करेंगे। और इसी तरीके से बोला जाता है कि इनका जो है आगे जो है मतलब कि जो स्पेसीज का जो जो ओरिजिनेशन होती है, जनरेशन होती है, तो वो इंक्रीज इसी ऑर्डर में इंक्रीमेंट हुई है। तो पहला इसमें देखिए ग्रुप आपका आएगा फिशेस ग्रुप का, यानी कि जो मत्स्य ग्रुप है। दूसरा आपका रहेगा एम्फीबियंस का, जो कि इनको हिंदी में बोला था उभयचर। और तीसरे होते हैं रेप्टाइल्स हो गया, जो कि सरीसृप बोलते हैं हम लोग। और इसके बाद चौथा आपका हो गया एप्स, यानी कि जो पक्षी वर्ग से बिलोंग करते हैं। और पांचवा आपका है मेमिलिया। और ये जो है आपका इवोल्यूशनरी सीक्वेंस दिया हुआ है कि यानी कि जो सीक्वेंस हुआ ना इवोल्यूशनरी का, तो वो इसी क्रम में हुई है। तो सबसे पहले थे मत्स्य, यानी कि फिशेस ग्रुप, उसी के बाद फिर मेमेलिया जो है आपका ये इवोल्यूशनरी सीक्वेंस में सबसे लास्ट स्टेज में है। तो इन सभी में क्या रहेगा, अब वर्टिब्रेट प्रेजेंट रहेगी। एग्जाम्पल आपके कौन कौन से हैं, तो ये आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये सारे आपके रहेंगे fishes group, amphibians, reptiles, Aves और मेमेलिया। तो इनमें जो है बैकबोन प्रेजेंट रहेगी। तो ये चीज़ आप लोग याद रखना है। ये जो है कोर्डेटा में इनको क्लासीफाई किया गया हुआ है। और दूसरा आपका है नॉन कोर्डेटा, जो कि हम लोग इसको बोलते हैं हम लोग इन्वर्टिब्रेट। तो इनमें जो है बैकबोन नहीं रहती, यानी कि ये जो है इसके अंदर में मतलब कि जो वर्टिब्रेट्स रहेगी तो वो एब्सेंट रहेगी। और इनवर्टिब्रेट अगर मान लीजिए है ये, तो इस तरीके से इनमें नोटोकॉर्ड भी नहीं रहती है। और इनको देखिए फर्दर क्लासीफाई किया हुआ है इनको टू ग्रुप में, दो ग्रुप में बांट के स्टडी करते हैं हम लोग। एक आपका रहता है प्रोटोजोआ ग्रुप, और ये जो होते हैं आपके यूनिसेलुलर होते हैं, और दूसरा होते हैं मेटोजोआ। तो ये जो होते हैं आपके मल्टी सेलुलर होते हैं। तो इनको भी हम लोग यहाँ पे स्टडी कर लेते हैं। ये थोड़ा सा छोटा ही आपका पॉइंट और टॉपिक आपका है। तो देखिए जो प्रोटोजोआ ग्रुप आपके रहते हैं, तो इनको रखा गया है फाइलम प्रोटोजोआ के अंदर में। तो इनकी कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है कि इनमें देखिए ना तो कोई टिश्यू होती है और ना तो कोई इनमें ऑर्गन होती है, और ये चाहे तो अपना इजीली मूव कर सकते हैं एक प्लेस से दूसरे में। एग्जाम्पल भी सबको यहाँ पे याद रखना है कि प्रोटोजोन ग्रुप से कौन कौन से बिलोंग करते हैं। तो इसका देखिए एग्जाम्पल आपका है अमीबा हो गया, पैरामीशियम आपका हो गया, जैसे हिंदी में इनको चप्पल जंतु भी बोला जाता है। इसके अलावा आपका इग्लिना आपका हो गया, इसे देखिए ग्रीन प्रोटोजोआ बोला जाता है। इसके अलावा आपका ट्रिप्सोनोम गेबियंस आपका हो गया, जो कि इसे स्लीपिंग सिकनेस होती है इसके चलते। और इसके अलावा आपका हो गया एसिटोबुलेरिया आपका हो गया। और देखिए जो एसिटोबुलेरिया है तो ये सबसे लार्जेस्ट यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स है। और देखिए जितने भी प्रोटोजोन ग्रुप है ना आपके, तो ये सारे के सारे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होती है, यानी कि ये जो है आपके यूनिसेलुलर सिंगल सेल होते हैं इसके अंदर में। तो यूनिसेलुलर से भी आपके क्वेश्चन पूछे आते हैं कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म कौन कौन सा आपका एग्जाम्पल है, तो ये सारे आपके हो जाएंगे, जैसे अमीबा हो गया, पैरामीशियम हो गया, यूग्लिना हो गया, ट्रिप्सोनोम गेबियंस हो गया और एसिटोबुलेरिया आपका हो गया। तो ये भी आप लोग याद रखना, पूछा जाता है एग्जाम में। अब आइए हम लोग यहाँ पे क्वेश्चंस भी करते चलेंगे जो कि आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे, प्रीवियस आरआरबी के वेरियस एग्जाम में आपके पूछे गए थे। और ये क्वेश्चन आपके GROUP-D में ही पूछा गया था कि the correct evolutionary sequence of the vertebrates is. तो यहाँ पे आपको करेक्ट इवोल्यूशनरी सीक्वेंस बताना है वर्टिब्रेट्स का। तो इसमें देखिए आपका दिया हुआ है फिश, रेप्टाइल, एम्फीबियंस, एव्स और मैमल्स आपका हो गया। तो हमने देखिए वहाँ पे आपको बताया था इवोल्यूशनरी सीक्वेंस का। तो सबसे पहले आए थे फिश, उसके बाद फिर रेप्टाइल्स, और उसके बाद फिर आपका एम्फीबियंस और एव्स और लास्ट में मैमल्स है।
तो ये है आपका राइट क्रम हो जाएगा, इसका ऑप्शन ए जो है राइट आंसर होगा आपका। फिर इसके बाद देखिए अगला एग्जाम्पल आया, ये क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि from the following which is an example of a single cell organism. तो सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म का एग्जाम्पल इनमें से कौन सा है वो आपको बताना है। तो इसमें देखिए दिया हुआ है प्रोटोजोआ, एंथ्रोपोडोस, इक्विनोडर्मिस और एनालिडिस हो गया। तो इसमें देखिए जो प्रोटोजोअन जो ग्रुप होते हैं ना, इसमें आपके एग्जाम्पल वेरियस थे, जैसे अमीबा आपका था, उसमें एसिटेबुलेरिया का था, इसके अलावा आपके और भी थे उसमें। तो ये सारे जो है आपके यूनिसेलुलर ग्रुप से बिलोंग, यानी कि सिंगल सेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं ये। तो राइट आंसर क्या आपका हो जाएगा यहाँ पे, दैट इज प्रोटोजोआ. फिर उसके बाद देखिए जो सेकेंड आपका था इसमें दैट इज मेटोजोआ आपका है, जो कि ये मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं। तो देखिए जो मेटोजोआ जो एनिमल्स होते हैं इसके अंदर में जितने भी रहते हैं आपके, तो ये सारे के सारे मल्टी सेलुलर होते हैं और साथ में इनको बोला जाता है माइटोकॉन्ड्रियल इकोरियोट्स भी बोला जाता है। तो मेटाजोल और जितने भी और एनिमल्स रहते हैं तो ये सारे के सारे हेटरोट्रॉफिक होते हैं। तो हेटरोट्रॉफिक है तो इसका मतलब है कि ये अपना अपना स्वयं का जो है फूड नहीं बना पाएंगे, तो ये जो है दूसरे ऑर्गेनिजम्स पे डिपेंडेंट होते हैं कंज्यूम करने के लिए, और या तो फिर कोई ऐसा प्रोडक्ट होगा यहाँ पे ऑर्गेनिजम्स के जो कि डिपेंडेंट होंगे दूसरे पूरे तरीके से, क्योंकि अपना खुद का एनर्जी प्रोड्यूस करें यानी कि भोजन तैयार कर ही नहीं सकते, तो डिपेंडेंट तो होगा ही, होना ही होना ही पड़ेगा इनको। तो इसमें देखिए जो मेटाजोआ ग्रुप के अंदर में आपके जो आते हैं, जो बिलोंग करते हैं, मतलब जितने भी इनके अंदर में क्लासिफिकेशन किया गया हुआ है, तो यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है सभी का, जैसे कि आपका दिया हुआ पहला phylum Porifera, Porifera, Annelida, Echinodermata हो गया। तो ये सब आपने स्टडी किया होगा। तो यहाँ पे ये सारे जो होते हैं मेटाजोआ ग्रुप से बिलोंग करते हैं, ये सारे के सारे मल्टी सेलुलर होते हैं। तो ये कौन कौन से है वो आपका इसमें, तो पहला आपका है फाइलम पोरीफेरा, फाइलम एनिलिडा, इसके बाद इसके बाद और भी आप देख सकते हैं फाइलम इकिनोडर्मेटा आपका हो गया, फाइलम प्लेटीहेलमिन्थेसिस हो गया, और इसके अलावा कहा है यहाँ पे फाइलम कोलेंट्रेटा आपका हो गया, और फाइलम ऑर्थोपोडा हो गया, और इसके बाद फाइलम मोलुस्का आपका हो गया। तो इन सभी को हम लोग यहाँ पे देखिए एक एक करके स्टडी करेंगे, क्योंकि इनसे क्वेश्चन आपके पूछे आते हैं एग्जाम में। तो पहला देखिए फाइलम पोरीफेरा। तो देखिए फाइलम पोरीफेरा जो होते हैं ना, तो इनकी एक कैरेक्टरिस्टिक होती है कि ये पोर्स होते हैं इनमें, यानी कि छिद्र जो होते हैं इनके जो भी स्ट्रक्चर होती है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फिगर में। और मेनली जो फाइलम पोरीफेरा आपका है, तो ये मेनली जो साल्टी वाटर होते हैं तो सिर्फ उसी में ये पाए जाते हैं अधिकतर। खासकर हम बात करते हैं समुद्र में, तो वहीं पे आपको मिलेंगे फाइलम पोरीफेरा। और इनमें स्पोर्स होती है इनके बॉडी में, और इनका देखिए जो स्ट्रक्चर होता है तो वो भी इरेगुलर होती है, कोई एक रेगुलर शेप नहीं रहेगा इनका। और ये जो है केवल एक ही जगह पे रहते हैं, इसका मतलब है कि ये मूव नहीं कर पाएंगे एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे। और मोड ऑफ न्यूट्रिशन की बात करते हैं तो इनका होता है होलोजोइक, यानी कि होलोजोइक न्यूट्रिशन ये फॉलो करते हैं। और होलोजोइक न्यूट्रिशन क्या होती है तो ये हमने आपको ऑलरेडी पहले बता दिया डिफरेंट न्यूट्रिशन के बारे में, तो आप लोग उसको देख सकते हैं वहाँ पे जाके।
तो इसमें देखिए जितने भी ये सारे आपके क्लासिफिकेशन दिया हुआ है ना, तो सभी में आपको यही स्टडी करना है कि इनका जैसे कैरेक्टरिस्टिक क्या है, इनका मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या होती है और रिप्रोडक्शन टाइप क्या होती है और साथ में एग्जाम्पल। तो इतना चीज़ आपसे पूछा जाता है एग्जाम में, तो सभी में आपको यही चीज़ पे फोकस करनी है। तो जैसे mode of nutrition phylum Porifera की बात करते हैं तो ये होता है होलोजोइक न्यूट्रिशन, और रिप्रोडक्शन टाइप जो होती है फाइलम पोरीफेरा का तो ये असेक्सुअली रिप्रोडक्शन करते हैं। तो एग्जाम्पल इसका कौन कौन सा आपका हो गया, तो साइकन है और दूसरा आपका यहाँ पे है स्पोंजिला। तो इतना चीज़ जो है आपको याद रखना है सभी में। फिर वहीं पे देखिए दूसरा आपका है फाइलम कोलेंट्रेटा। तो फाइलम कोलेंट्रेटा जो है तो इसको देखिए निडेरिया भी बोला जाता है, दूसरा भी आपसे पूछ, दूसरे टर्म भी ये रहता है आपका वहाँ पे। तो मोस्टली देखिए जो फाइलम जो कोलेंट्रेटा आपके रहते हैं तो ये सी में ही आपके रहते हैं, यानी कि जो समुद्र में ही रहते हैं। और इनका जो स्ट्रक्चर रहता है तो ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होती है इनमें। और इसके साथ में देखिए इनमें जो है ब्लड नहीं रहती है, लेकिन ये रेस्पायरेशन कर सकते हैं ब्लड न रहने के बावजूद भी। और मोड ऑफ न्यूट्रिशन जो रहती है इसके अंदर में तो वो है कार्निवोरस टाइप के ये होते हैं। और रिप्रोडक्शन टाइप की बात करते हैं तो ये देखिए सेक्सुअली और असेक्सुअली ये दोनों तरीके से रिप्रोडक्शन कर सकते हैं। और मेनली जो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है इनमें तो वो होता है बाय बडिंग प्रोसेस से। बाय बडिंग प्रोसेस ये हमने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है पहले। तो इसमें देखिए एग्जाम्पल आपका फाइलम कोलेंट्रेटा का, तो इसका एग्जाम्पल आपका है हाइड्रा का, कोरल का आपका हो गया और जेलीफिश का हो गया। तो इसका एग्जाम्पल आपका है, तो आपको ये याद रखनी है। फिर उसके बाद देखिए तीसरा आपका यहाँ पे है दैट इज फाइलम एनिलिडा। तो फाइनल एनिलिडा देखिए तो इनका एक कैरेक्टरिस्टिक होती है कि इनकी जो बॉडी होती है ना तो वो आपका सेगमेंटेड टाइप की होगी, यानी कि इस तरीके से सेगमेंट किया हुआ रहता है। तो ये इस तरीके के जितने भी आपके जीव रहते हैं तो ये फाइलम एनिलिडा के अंदर में आते हैं। और ये जो है मेनली आपको लैंड में, इसके अलावा सी में, और या तो फिर ये इंडिपेंडेंट या कहीं पे भी ये रह सकते हैं। आपको तीनों जगह ये देखने को, मतलब कि जितने कोई भी प्लेस हो वहाँ पे आपको देखने को मिल सकते हैं। इसका एग्जाम्पल की बात करते हैं, जैसे आपका अर्थवॉर्म हो गया आपका, तो अर्थवॉर्म में देखिए इनका कोई आई नहीं होती है, यानी कि इसमें कोई आँख नहीं होती है इनके। दूसरा आपका है हीरोडिनिया, डिनेरिया आपका है इसमें, जो कि जोक जो होते हैं ना, जो कि लीच हम लोग बोलते हैं, तो ये एग्जाम्पल आपका है इनका। और इसके अलावा आपका नेरेसिस हो गया, तो ये एग्जाम्पल आपका है फाइलम एनिलिडा का। देखिए एग्जाम्पल आपसे पूछा जाता है तो ये आप लोग जरूर याद करके जाना है इसको। एनिलिडा में कौन कौन से आते हैं, अर्थवॉर्म आपका हो गया, हीरोडिनेरिया आपका हो गया और नेरेसिस हो गया आपका यहाँ पे। और इनका जो बॉडी होता है तो वो सेगमेंटेड टाइप की होती है, आप इस तरीके से देख सकते हैं जितने भी रहते हैं तो ये सभी में सेगमेंटेड टाइप की होती है। फिर अगला देखिए आपका है फाइलम ऑर्थोपोडो है। तो फाइलम ऑर्थोपोडा जो है तो ये देखिए ऑर्थो, ऑर्थो का मतलब होता है यहाँ पे ना स्ट्रेटनिंग, और पोडा का मतलब हो गया लेग्स हो गया। तो इनमें जो है लगभग मतलब कि पैर इनके जो होते हैं वो बहुत सारे होते हैं। तो ये इस तरीके से इनको क्लासीफाई किया गया है इनके उसके बेसिस पे। तो ये देखिए जो फाइलम ऑर्थोपोडा आपका रहता है तो ये सबसे लार्जेस्ट ग्रुप है लिविंग ऑर्गेनिजम्स का, जो सबसे लार्जेस्ट रहते हैं। और लगभग टू थर्ड पार्ट जो है ना अर्थ के जितने भी स्पेसीज है तो उसमें से जो है टू थर्ड पार्ट जो है अर्थ के वो ऑर्थोपोडा से बिलोंग करते हैं। तो इस तरीके से सबसे जो लार्जेस्ट ग्रुप है लिविंग बीइंग का ऑर्गेनिजम्स का तो वह है आपका ऑर्थोपोडा का।
और मोड ऑफ न्यूट्रिशन की बात करते हैं तो जितने भी ऑर्थोपोडा किंगडम के अंदर में, मतलब कि इसके अंदर में जो बिलोंग करते हैं आपके, तो जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन होती है वो हेटरोट्रॉफी की होती है, यानी कि दूसरे पे डिपेंडेंट होना पड़ता है इनको अपना फूड के लिए। अब इसमें देखिए जो और भी कौन इंक्लूड किए गए हैं, जैसे जो इंसेक्टाज होते हैं, यानी कि जो कीट वर्क होते हैं जिसके कि छः लेग होते हैं, तो वो भी इसी ग्रुप के अंदर में आते हैं। और इसके अलावा देखिए इस बात को आपको ध्यान रखना है यहाँ पे, जो स्पाइडर आपके होते हैं ना, जिसके कि इसके आठ लेग होते हैं, इनके एट लेग्स होते हैं, तो वो जो है ये इस ग्रुप में बिलोंग नहीं करते, क्योंकि ये देखिए ये बिलोंग करता है आपका इंसेक्टा, यानी कि ये जो है आपका बिलोंग नहीं करते हैं इसमें भी। तो इस बात को आपको याद रखना है, ये जो स्पाइडर आपका ऑर्थोपोडा में बिलोंग नहीं करते हैं आपका यहाँ पे, तो ये आप लोग याद रखना, ये इंसेक्ट में कैटेगरी के अंदर में नहीं आते हैं। यदि इसका एग्जाम्पल की बात करते हैं फाइलम ऑर्थोपोडा का, तो इसका आपका हो गया स्कॉर्पियन हो गया, स्पाइडर हो गया, क्रैब हो गया यानी कि जो प्राउन है, और इसके अलावा कॉकरोच है। तो ये सारे एग्जाम्पल आपके फाइलम ऑर्थोपोडा के। फिर अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे आपके पूछे गए थे प्रीवियस आरआरबी के वेरियस एग्जाम्स में। तो क्वेश्चन देखिए आपका था यहाँ पे कि dash does not belong to the class Annelida. तो एनिलिडा में कौन सा इनमें से बिलोंग आपका नहीं करता है, तो इसमें देखिए दिया हुआ है लीच है, एस्केरिज है, नेरेसिस है और अर्थवर्म है। तो इसमें देखिए लीच, नेरेसिस और अर्थवर्म ये तीनों जो है आपके एनिलिडा क्लास से बिलोंग करते हैं, लेकिन जो एस्केरिज आपका दिया हुआ है ना, तो ये जो है फाइलम फाइलम नेमाटोडा से बिलोंग करते हैं ये। तो राइट आंसर क्या होगा आपका ऑप्शन टू यहाँ पे हो जाएगी। तो आपको एग्जाम्पल भी याद रखना होगा, जो चीज़ हमने आपको दिया हुआ है आपको उतना ही याद रखना है, उतना भी याद कर लेते तो आपको क्वेश्चन आराम से बन जाएगा। फिर अगला देखिए दिया हुआ है इसमें कि dash is a multi cellular organisms. तो कौन सा इसमें से जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स है, इसमें देखिए दिया हुआ अगारिकस दिया हुआ है, माइकोप्लाज्मा दिया हुआ है, पैरामीशियम दिया हुआ है, साइनोबैक्टीरिया दिया हुआ है। तो इसमें देखिए जो एगैरिकस आपका है ये मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म का एग्जांपल है। तो ऑप्शन वन इसका क्या होगा राइट आंसर। बाकी जो माइकोप्लाज्मा है, पैरामीशियम है और साइनोबैक्टीरिया है, तो ये सारे जो है यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के एग्जाम्पल है। तो आपको जो है इसका भी याद रखना होगा एग्जाम्पल। फिर अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे आपको पूछा गया हुआ है कि one of the following is not a social insect. तो इनमें से कौन सा एक सोशल इंसेक्ट नहीं है। तो देखिए यहाँ पे डेफिनेशन आपका है सोशल इंसेक्ट का। तो सोशल इंसेक्ट देखिए हम लोग वो ऐसे जो न्यूमरस स्पेसीज को बोलते हैं हम लोग, जो ग्रुप में रहते हैं यहाँ पे, मतलब कि कॉलोनी बनाता है अपना। और इनमें मेनली और भी जो है इस तरह के कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, इनके मेनली थ्री कैरेक्टरिस्टिक जो होते हैं तो उनको बोला जाता है कि वो सोशल इंसेक्ट है। जैसे कि ये ग्रुप में इंटीग्रेशन करके रहता है और साथ में जैसे कोई अगर काम रहती है तो ये अपना जैसे डिवीजन कर देते हैं लेबर का। और इसके अलावा जो है जनरेशन में इनका ओवरलैप होती है। तो इसके एग्जाम्पल आपके कौन कौन से हो जाएंगे सोशल इंसेक्ट का, तो इसमें आपका एग्जाम्पल है जैसे बीज का आपका हो गया जो मधुमक्खियाँ होती है, वैस्प आपका हो गया जो तितैया है जिसे हिंदी में बोलते हैं हम लोग, एंड्स आपका हो गया जो चींटियाँ होती है, और इसके अलावा जो टर्माइट्स होते हैं यानी कि जो दीमक होते हैं। तो आप देखते होंगे कि ये जब भी रहते हैं ना तो हमेशा ये इंटीग्रेशन फॉर्म करके यानी कि ग्रुप में ही रहेंगे आपको मिलते हुए, और इनका जो वर्क रहता है तो ये बांट देते हैं, अपना काम अलग अलग कर देते हैं ये सभी को।
तो ये होते हैं सोशल इंसेक्ट। तो इसमें देखिए एग्जाम्पल आपका दिया हुआ है, एंट आपका दिया हुआ है, बीटल दिया हुआ है, टर्माइट दिया हुआ है और वेस्प दिया हुआ है। तो इनमें एंट और टर्माइट और वेस्प, तो ये तीनों तो ये तीनों जो है आपके सोशल इंसेक्ट में आते हैं, मतलब कि जो एग्जाम्पल है इनके। लेकिन जो बीटल आपका दिया हुआ है तो ये एग्जाम्पल नहीं है सोशल इंसेक्ट का, तो इसलिए राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन टू आपका हो जाएगा। तो हम आपको जितना भी यहाँ पे दे रहे हैं ना, जो एग्जाम्पल भी आपको देते चल रहे हैं, तो आप लोग बस इतना भी करके जाते हैं ना तो क्वेश्चन आपका आराम से बन जाएगा। हमने हर एक पॉसिबिलिटी को इंक्लूड किया हुआ है इसमें जो क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। फिर अगला देखिए क्वेश्चन आपका है कि dash is probably the largest group of animals. तो कौन सा इसमें जो है प्रोबेबली सबसे लार्जेस्ट ग्रुप ऑफ एनिमल्स है? तो इसमें देखिए दिया मोलुस्का, नेमाटोडा दिया हुआ है, कोलेंट्रेटा दिया हुआ है और ऑर्थोपोडा दिया हुआ है। तो हमने आपको बताया था कि जो अर्थ पे जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स है तो उसमें से ऑर्थोपोडा लगभग टू थर्ड है। तो सबसे लार्जेस्ट कौन सा है, तो वो है आपका option four, that is Arthropoda. फिर नेक्स्ट देखिए यहाँ पे आपका है दैट इज फाइलम इकिनोडर्मेटा है। तो इनका देखिए कैरेक्टरिस्टिक होता है कि इनका जो बॉडी रहता है तो उसमें स्पाइंस होते हैं, यानी कि कांटेदार होते हैं। तो जो इस तरीके के रहेंगे इसका स्ट्रक्चर, तो वो आपके आ जाएंगे फाइलम इकिनोडर्मेटा में। तो जितने भी ऑर्गेनिज्म जो बिलोंग करते हैं इस ग्रुप से, तो ये सारे के सारे सी ऑर्गेनिजम्स होते हैं, यानी कि समुद्री जीव होते हैं ये। इसका एग्जाम्पल आपका हो गया जैसे कि स्टार फिश हो गया। अब देखिए स्टार फिश आपका यहाँ पे दिया हुआ है, लेकिन ये एक फिश नहीं है। आप लोग इसमें कंफ्यूज हो सकते हैं कि स्टार फिश नाम है तो फिश कैटेगरी से बिलोंग करेगा, तो ये उसमें नहीं आता, ये आता है आपका इकिनोडर्मेटा में। इसके अलावा सी अर्चिन हो गया और एक आपका है सी कुकुम्बर आपका है, जो कि लिली भी इसको बोलते हैं हम लोग। आप देख सकते हैं ये सी कुकुम्बर आपका है, जो कि ये आपका एक जो, जो, जो खीरा होता है ना उसके जैसा ये दिखता है। फिर उसके बाद देखिए अगला आपका दिया हुआ है इसमें फाइलम मोलुस्का। तो फाइलम मोलुस्का देखिए ये सबसे सेकेंड लार्जेस्ट आपका फाइलम है। तो इनमें देखिए कैरेक्टरिस्टिक इनका रहता है कि इनका जो बॉडी रहता है ना तो वो स्मूथ होती है और रेस्पिरेशन जो होता है इनका तो वो गिल्स के थ्रू होती है। और इसके साथ में ये सेक्रेट करते हैं कैल्शियम बाइकार्बोनेट। और मेनली न्यूट्रिशन टाइप की बात करें इनका तो वो होता है हेटरोट्रॉपिक होते हैं ये, यानी कि ये जो है खुद का भोजन अपना तैयार ये नहीं कर सकते, दूसरे पे इनको डिपेंडेंट होनी होती है। तो इसका एग्जाम्पल आपका है, आप देख सकते हैं दिया हुआ है ऑक्टोपस। अब यहाँ पे भी आपको ध्यान देना है कि जो ऑक्टोपस है तो इसको बोला जाता है डेविल फिश भी बोला जाती है। और इसके बाद आपका है कटल फिश है और एक आपका दूसरा अगला एग्जाम्पल है पीला, तो जैसे हम लोग स्नेल यानी कि जो घींगा आपका होता है, तो ये भी एग्जाम्पल आते हैं, मतलब कि फाइलम मोलुस्का के अंदर में ही आते हैं। तो एग्जाम्पल जो है आपको इसको अच्छे से याद कर लेना है, ये आपसे पूछा जाता है एग्जाम्स में। फिर नेक्स्ट देखिए अगला जो आपका यहाँ पे है तो वह है फाइलम प्लेटीहेलमिन्थेसिस। तो देखिए जो प्लेटीहेलमिन्थेसिस के अंदर में जो बिलोंग करते हैं तो इनका देखिए जो बॉडी होता है ना तो वो फ्लैट टाइप की बॉडी होती है इनकी, मतलब इस तरीके का पूरा फ्लैट रहेगा इनका, कोई ज़्यादा इनका चौड़ाई नहीं मतलब नहीं रहेगा, ये फ्लैट रहती है इस तरीके का। और इनमें देखिए बायलेटरल सिमेट्री होती है इनकी और साथ में ये बाइसेक्सुअल ये होते हैं, यानी कि जो दोनों सेक्स होते हैं तो वो एक ही में प्रेजेंट रहती है इनकी। और इसके अलावा देखिए इसके एग्जांपल की बात करते हैं तो आपका हो जाएगा जैसे टैप होम हो गया, फ्लैट वर्म हो गया और लिव हुक वर्म हो गया। फिर इसके बाद देखिए जितने भी इंपॉर्टेंट आपके थे यहाँ पे, मतलब कि जो बिलोंग करते थे जो नॉन कोर्डेटा ग्रुप से, तो ये जो है एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछे ही जाते हैं। अब आइए हम लोग यहाँ पे देखते हैं कोर्डेटा ग्रुप से, तो जिसमें कि वर्टिब्रेट्स प्रेजेंट होती है। तो इसमें हमने आपको ऑलरेडी बताया हुआ था कि जो वर्टिब्रेट जिनमें प्रेजेंट होती है, यानी कि जो बैकबोन जो रहते हैं इनमें प्रेजेंट रहती है, तो ये इस तरीके से एवोल्यूशनरी सीक्वेंस इनकी हुई है। सबसे पहले आपका फिशेस ग्रुप से बिलोंग करते हैं, यानी कि जो मत्स्य ग्रुप आएगा, उसके बाद एम्फीबियंस आपके आएंगे, उभयचर ग्रुप, उसके बाद फिर रेप्टाइल्स है, उसके बाद एप्स और मैमेलिया के। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सभी को एक क्रम में, और इसी तरह के क्रम में आपको याद रखनी होगी एवोल्यूशनरी सीक्वेंस का। तो यहाँ पे सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे फिशेस के बारे में, यानी कि जो फिश ग्रुप से बिलोंग करते हैं, जो मत्स्य से बोलते हैं हम लोग इसको हिंदी में। तो इनका देखिए कैरेक्टरिस्टिक होता है कि जितने भी बिलोंग करेंगे इस ग्रुप से, तो इनमें जो है गिल्स होती है, इसी के थ्रू जो है इन लोग इन लोग जो है अपना रेस्पिरेशन करते हैं। और मेनली जो चैम्बर जो रहती है, number of chamber of heart रहती है, तो वो मेनली दो रहती है इनकी, जो फिशेस ग्रुप से बिलोंग करेंगे। तो एग्जाम्पल आपका यहाँ पे है और इससे रिलेटेड जो भी कैरेक्टरिस्टिक है तो ये दिया हुआ है। पहला आपका जैसे शार्क आपका दिया हुआ है, तो देखिए जो शार्क है ना, तो इसमें कोई भी बोन नहीं हो, इनमें कोई भी बोन नहीं होती है, और इसको देखिए डॉग फिश के नाम से भी जाना जाता है। फिर अगला देखिए आपका हिप्पोकैम्पस है, तो हिप्पोकैम्पस को देखिए इनको सी हॉर्स भी बोला जाता है, और ये जो है दुनिया का सबसे स्लोएस्ट फिश है। फिर अगला देखिए गम्बूशिया आपका है, तो गम्बूशिया देखिए इनको बोला जाता है लार्वा ईटिंग फिश, यानी कि जो लार्वा जो होते हैं ना मॉस्किटो के, तो ये उनको खा जाते हैं। तो इस तरीके से जो मच्छर का जो पनपना होता है तो वो उनको कम कर देती है, लेकिन इसका जो पॉपुलेशन ये ऑलरेडी एक्सटिंक्ट होने पे जा रहे हैं ये। फिर इसके बाद अगला देखिए आपका स्टोन फिश है, तो स्टोन फिश जो है ना ये हाईली पॉइजनस फिश होती है, ये बहुत ही जहरीला ये फिश होती है स्टोन फिश। तो ये एग्जाम्पल आपके हैं, सारे फिशेस ग्रुप से बिलोंग करते हैं, तो आपको जो यहाँ पे याद रखनी है। तो देखिए जो शार्क आपका है तो ये बिलोंग करता है फिशेस ग्रुप से, और जो वेल मछली है तो वो आपका आता है मैमेलिया किंगडम से। तो इस बात पे आप लोग ध्यान देना। फिर नेक्स्ट देखिए अगला आपका यहाँ पे है दैट इज एम्फीबियंस ग्रुप से, इनको बोला जाता है उभयचर बोला जाता है हिंदी में। और देखिए इनमें जो है थ्री चैम्बर हार्ट होती है, हमने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है ये जब हमने हार्ट के बारे में जब स्टडी हम लोग कर रहे थे वहाँ पे तो, तो और इसके साथ में ये कोल्ड ब्लडेड ये एनिमल्स होते हैं, ये यानी कि कोल्ड ब्लडेड रहते हैं, तो ये जो है अपना इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ये चेंज नहीं कर पाते हैं, ये यानी कि जो उनका जो रहता है वातावरण के अकॉर्डिंग वो नहीं ढल पाते हैं ये। तो मेनली देखिए इसके जैसे कैरेक्टरिस्टिक होते हैं कि इनका जो बॉडी रहता है जिसके बॉडी पे स्केल्स रहते हैं, यानी कि ये बाल पंख होते हैं, और इसके साथ साथ में इनका जो बॉडी होता है तो वो स्मूथ होती है। एग्जाम्पल के तौर पे बात करते हैं, एग्जाम्पल आपका हाइला हो गया और फ्रॉग हो गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं हाइला और फ्रॉग का एग्जाम्पल जो है तो ये एम्फीबियंस कैटेगरी में आते हैं आपके।
और इसके बाद फिर देखिए अगला आपका रेप्टाइल्स है, जो कि सरीसृप बोलते हैं हम लोग इनको हिंदी में। और देखिए जितने भी रेप्टाइल्स आपका होता है तो मोस्टली ये रिस्पिरेशन करते हैं लंग्स के साथ में और साथ में गिल से भी ये करते हैं। और मेनली ये जो होते हैं कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स ये होते हैं। एग्जाम्पल आपका हो गया डायक्रोन हो गया, जिसे कि हम लोग इसे फ्लाइंग लिजार्ड भी बोलते हैं हम लोग, जो कि डायनासोर का ही इनका एक प्रजाति है उनकी। और इसके अलावा आपका हाउस लिजार्ड हो गया जो घरों में आप देखते हैं, एनाकोंडा हो गया, एलिगेटर हो गया और टॉर्टवाइज हो गया। तो ये सारे आपके एग्जाम्पल है रेप्टाइल्स के। फिर उसके बाद अगला आपका है एप्स, यानी कि जो पक्षी वर्ग से जो बिलोंग करते हैं। और देखिए जो एप्स जो रहते हैं ना, तो ये सारे के सारे वार्म ब्लडेड एनिमल्स ये होती है। तो ये आपसे पूछा जाता है कि एप्स जो है तो ये क्या होता है, तो ये वार्म ब्लडेड एनिमल्स होते हैं। कोल्ड ब्लडेड कौन कौन से होते हैं, तो ये सारा एग्जाम्पल आपका हो जाएगा। तो ये आप लोग याद रखना, ये भी पूछा जाता है आपसे। और मेनली देखिए जो एप्स जो है, यानी कि जो पक्षी या जो जितने भी होते हैं, तो ये रिस्पिरेशन करते हैं अपने लंग्स से। और इनमें भी चार चैम्बर हार्ट होती है, जिस तरीके से ह्यूमन भी चार चैम्बर हार्ट होती है। एग्जाम्पल आपका कौन सा हो जाएगा, तो जितने भी एप्स होते हैं यानी पक्षी जो होते हैं, जैसे आपका पिजन हो गया, पीकॉक हो गया, पैरट हो गया, कीवी हो गया और ऑस्ट्रिच हो गया, तो ये भी जो है इसी कैटेगरी में आपके आते हैं। अब आइए हम लोग यहाँ पे क्वेश्चंस करते हैं जो कि आपके प्रीवियस ईयर में पूछा गया था या आपके GROUP-D एग्जाम में पूछा गया था क्वेश्चन कि in which of the following class animal lacks scale and have the mucus gland in the skin, यानी कि कौन सा एक क्लास आपका है कि जिसमें कि एनिमल जो होते हैं ना इस ग्रुप से बिलोंग करते हैं, तो उनमें जो है स्केल्स नहीं होती है और साथ में जो है इनमें म्यूकस ग्लैंड होती है स्किन में इनकी। तो यह है आपका एम्फीबियन ग्रुप से, जो एम्फीबियन ग्रुप से बिलोंग करते हैं तो इनमें देखिए स्केल्स नहीं होती है और साथ में जो है म्यूकस ग्लैंड होती है इनके स्किन में। तो राइट आंसर क्या होगा, उसका ऑप्शन टू आपका हो जाएगा। तो आपको ये याद ही करना है सिर्फ यहाँ पे। फिर अगला देखिए दिया हुआ है कि which one of the following is not a reptile, तो कौन सा इसमें से एक रेप्टाइल नहीं है वो आपको बताना है। तो इसमें देखिए दिया आपका यहाँ पे फ्रॉग दिया हुआ है, स्नेक दिया हुआ है, टॉर्टोइज दिया हुआ है, डायनासोर दिया हुआ है। तो इसमें देखिए स्नेक, टॉर्टोइज और डायनासोर, तो ये जो है रेप्टाइल्स के आते हैं, रेप्टाइल्स कैटेगरी के अंदर में आते हैं। लेकिन जो फ्रॉग आपका दिया हुआ था तो फ्रॉग आपका किसमें आता है, तो फ्रॉग देखिए ये आपका आता है एम्फीबियन कैटेगरी में आता है। तो राइट आंसर क्या होगा, इसका ऑप्शन ए हो जाएगा। फिर अगला देखिए दिया हुआ है कि what is not true of reptiles और दे आर, तो इसमें क्या ट्रू नहीं है आपको रेप्टाइल्स के बारे में आपको ये बताना है। तो इसमें देखिए दिया हुआ है कि दे ले एग्स, तो देखिए जो रेप्टाइल्स होते हैं तो ये एक तो ले करते ही है, तो ये तो आपको सही दिया हुआ है इसमें। दूसरा दिया हुआ है कि हैव मेमोरी ग्लैंड, तो देखिए मेमोरी ग्लैंड जो होता है ना तो ये केवल मैमल्स में होती है, तो यही जो है आपका क्या है इसमें दिया हुआ आपका ट्रू नहीं है रेप्टाइल से रिलेटेड। तो ऑप्शन बी क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर इसके अलावा और भी आप देख सकते हैं ऑप्शन कि स्किन कवर्ड विद the scales, तो ये जो है स्किन कवर्ड रहती है स्केल से, तो ये सही है कि आर रिलेटेड टू डायनासोर, तो ये डायनासोर से रिलेटेड होते हैं रेप्टाइल, तो ये भी सही आपका है, लेकिन इनमें मेमोरी ग्लैंड नहीं होती है। तो ऑप्शन टू क्या होगा आपका सही हो जाएगा यहाँ पे कि जो कि ट्रू नहीं है रेप्टाइल से रिलेटेड।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे आपका दिया हुआ है कि डैश वर्ग के प्राणियों प्राणियों का रक्त जो है वो गर्म होती है, यानी कि ये ऐसे वर्ग से बिलोंग करते हैं जो भी रहते हैं स्पेसीज। तो इनमें देखिए जो रहते हैं वार्म ब्लडेड होते हैं। तो इसमें देखिए आपका हो जाएगा इसका आंसर दैट इज एव्स, यानी कि पक्षियाँ। तो जो पक्षी जो बिलोंग करते थे वार्म ब्लडेड से कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। तो वार्म ब्लडेड एनिमल्स वो क्या होते हैं आपके, तो ये इनको डिफाइन किया जाता है ऐसे एनिमल्स को जो कि अपना बॉडी का जो कांस्टेंट टेम्परेचर है ना, इंटरनल बॉडी टेम्परेचर, तो वो उसको जो है रेगुलेट कर सकता है और उसको मेंटेन कर सकता है। और ये जो है सर्वाइव कर सकते हैं कोई भी टेम्परेचर में, कोई भी टेम्परेचर का रेंज हो जाए आपका यहाँ पे, क्योंकि वो जो इजली अडॉप्ट कर सकते हैं। क्योंकि देखिए टेम्परेचर जैसे ठंड के दिन आती है तो उस समय कम हो जाती है, लेकिन जो हमारे इंटरनल बॉडी का जो टेम्परेचर होना चाहिए ना, तो वो एक पर्याप्त होना चाहिए, बाहर के टेम्परेचर से नहीं रहेगा। जितना सर्वाइव करने के लिए उसके चाहिए तो वो उतना होना ही चाहिए। तो हम लोग जैसे रहते हैं तो वो वार्म ब्लडेड के केस में आते हैं हम लोग, तो ये जो है टेम्परेचर मेंटेन कर लेते हैं हम लोग। और इसके बाद देखिए कोल्ड कोल्ड ब्लडेड जो एनिमल आपके रहते हैं तो ये ऐसे एनिमल होते हैं कि जो कि इंटरनल जो टेम्परेचर होती है बॉडी का इनका, तो उनका ये रेगुलेट नहीं कर पाते हैं। अगर मान लीजिए कि बाहर टेम्परेचर चेंजमेंट अगर हुआ तो वो उस तरीके से ये नहीं कर पाएंगे। एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में जैसी चेंज होगा तो वो अपना अडॉप्ट नहीं कर पाते हैं वो, और या तो फिर वो मर जाते हैं या तो फिर वो हाइबरनेशन पीरियड में चले जाते हैं। तो ये होते हैं कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स के। तो कौन कौन से एग्जाम्पल होते हैं, जो जितने भी रेप्टाइल्स आपके रहते हैं तो वो आपके कोल्ड ब्लडेड की कैटेगरी के अंदर में आते हैं। तो ये चीज़ आप लोग याद रखना। और बाकी जो, जो एप्स होते हैं यानी कि जो पक्षी जो रहते हैं आपके, तो वो वार्म ब्लडेड एनिमल कैटेगरी के अंदर में आते हैं। तो I hope कि ये चीज़ आपको क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ पे एक और क्वेश्चन आपका पूछा गया था कि which of the following are commonly called the warm blooded. तो इनमें से कौन सा है जो कॉमनली इनको बुलाता है वार्म ब्लडेड एनिमल्स। तो इसमें देखिए दिया हुआ है कि invertebrates and fish, amphibians and reptiles हो गया, रेप्टाइल्स एंड बर्ड्स हो गया, बर्ड्स एंड मैमल्स हो गया। तो इसमें देखिए बर्ड्स तो होते हैं लेकिन रेप्टाइल्स नहीं होते हैं, तो ये तो आपका ऐसे ही नहीं होगा। एम्फीबियंस और रेप्टाइल तो ये तो होगा ही नहीं, इनवर्टिब्रेट्स एंड फिश ये भी नहीं होगा। बर्ड्स और मैमल जो होते हैं तो ये सारे के सारे जो है ये वार्म ब्लडेड एनिमल्स होते हैं। तो ऑप्शन डी क्या होगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि हम लोग जो है तो वो मैमल कैटेगरी बिलोंग करते हैं, तो, तो हम लोग भी वार्म ब्लडेड एनिमल कैटेगरी के अंदर में आते हैं। यानी कि जो टेम्परेचर चेंजेस होती है एनवायरनमेंट का बाहर, तो उसके अकॉर्डिंग हमारा इंटरनल बॉडी टेम्परेचर भी जो है मेंटेन हो जाती है, रेगुलेट हो जाती है। फिर अगला देखिए जो यहाँ पे आपका ग्रुप है तो वो मेमेलिया ग्रुप से है। तो मेमेलिया ग्रुप में आप जानते हैं कि जो हार्ट चैम्बर जो होती है, नंबर ऑफ हार्ट चैम्बर, तो सभी में फोर चैम्बर की होती है। और इसके अलावे जो मैमल्स होते हैं तो ये सबसे मोस्ट डेवलप होते हैं और वार्म ब्लडेड एनिमल्स कैटेगरी के अंदर में आते हैं। तो अब देखिए जो मैमल्स होते हैं ना, तो इनका मेन जो पहचान होती है वो मेमोरी ग्लैंड से होती है और साथ में ये ओविपेरस ये होते हैं। यानी ओविपेरस मतलब कि जो ओवम यानी कि जो ये डायरेक्ट अंडा नहीं देते हैं, बच्चे को जन्म देते हैं ये। तो इसमें भी कुछ और फर्दर क्लासिफिकेशन किया गया हो, जैसे कि इनको थ्री क्लासिफिकेशन किया गया इनका भी। एक आपका है प्रोटोथीरिया, और एक आपका है मेटाथीरिया और तीसरा आपका है यूथेरिया। तो इनमें पहला आपका है जैसे प्रोटोथेरिया है ना, तो इसके अंदर में ये ऐसे मैमल होंगे कि जो कि ये मैमल तो कहलाते हैं लेकिन ये एक देते हैं, यानी कुछ एक्सेप्शन भी आपके हैं। मैमल तो है इनका कैटेगरी में रखा गया हुआ है लेकिन ये एक देते हैं, अंडे को देते हैं ये। तो इसका एग्जाम्पल आपका है जैसे इकिडना का आपका हो गया, दूसरा आपका है मोनोट्रेमस आपका हो गया। तो ये दो एग्जाम्पल है जो आपको याद रखनी है। ये आते हैं प्रोटोथेरिया के अंदर में। फिर एक आपका होता है मेटाथेरिया। तो मेटाथेरिया देखिए ये ऐसे होते हैं कि जो कि ना तो ये एक देते हैं और ना तो ये कंप्लीट डेवलप्ड बेबी को ही देते हैं, यानी कि इनका जो बच्चा होता है तो वो अपरिपक्व बच्चे होते हैं, यानी कि अपरिपक्व बच्चों को ये जन्म देते हैं। तो एग्जाम्पल आपका इसका हो गया कंगारू। कंगारू आपका होता है मेटाथीरिया का। और तीसरा आपका है यूथेरिया, यानी कि जो यूथेरिया के अंदर में जो बिलोंग करेंगे इसके अंदर में, तो जो बेबी रहेगा ना इनका, तो वो पूरी तरीके से डेवलप बेबी, यानी कि डेवलप बेबी को ये जन्म देंगे ये। और इसके एग्जाम्पल की बात करें तो ये सारे आ जाएंगे, जैसे ब्लू व्हेल आपका हो गया, टाइगर हो गया, ह्यूमन हो गया, काउ हो गया, तो जितने भी आप देखते हैं तो सारे के सारे चीज़ आ जाते हैं। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपका दिया हुआ है कि जैसे ब्लू व्हेल जो आपका है ना, तो ये सबसे लार्जेस्ट मैमल है। और वहीं पे जो श्रीव है, यानी कि जो स्मॉल माउस जो आपके रहते हैं, तो सबसे स्मॉलेस्ट मैमल होते हैं, स्मॉलेस्ट मैमल की कैटेगरी के अंदर में आते हैं। तो ये दो पॉइंट जो है आपको याद रखना है। अब आइए हम लोग यहाँ पे क्वेश्चंस करते हैं जो कि आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे। तो देखिए ये भी एक कुछ कोई इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन भी आपका यहाँ पे है कि दैट is कि one of the feature of the mammals common to all the mammals without the exception is. तो इसमें आपको बताना है कि इनमें से कौन सा एक स्पेशल फीचर है मैमल का जो कि सभी मैमल में कॉमन होती है और कुछ एक्सेप्शन को देखते हुए। तो इसमें देखिए आपको दिया हुआ है presence of hair, presence of mammary gland और गिविंग बर्थ टू बेबीज, यानी कि विविपैरिटी होते हैं, और साथ में सेवन वर्टिब्राई होती है इनकी नेक में। तो इसका देखिए राइट आंसर क्या होगा, अगर आप लोग ध्यान से अगर पढ़ते हैं स्टेटमेंट में कि एक स्पेशल फीचर है मैमल्स का जो कि कॉमन होते हैं सभी मैमल में और इसमें कुछ एक्सेप्शंस होते हैं इसके। तो इसका देखिए जो राइट आंसर आपका होगा ना, तो वो है आपका यहाँ पे देखिए that is giving birth to babies. तो देखिए मेमोरी ग्लैंड तो ये तो सभी में होता ही है, हेयर तो प्रेजेंस होते ही है सभी मैमल में, और साथ में सेवन वर्टिब्राई होती है इनकी नेक में। और इसके अलावा मेमोरी ग्लैंड ये मेल हो या फीमेल हो ये सभी में होती है, लेकिन जो बर्थ देने का जो होता है बेबीज को, जो विवापेरिटी होती है केवल फीमेल में ही होती है। तो राइट आंसर क्या है इसका होगा, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे हो जाएगा। तो आपको इसको देख के नहीं करना मेमोरी ग्लैंड का, क्योंकि देखिए मेमोरी ग्लैंड मेल हो या फीमेल हो सभी में रहते हैं, लेकिन जो मेमोरी ग्लैंड जो रहती है तो ये हार्मोन्स के चलते वो जो है डेवलप कर जाती है और उनका बड़ा हो जाता है फीमेल का। तो आपको इसको देख के नहीं कंफ्यूज होना है। यहाँ पे मेनली एक्सेप्शन है आपका that is giving birth to babies, तो ये जो है केवल फीमेल ही कर सकती है, लेकिन ये आते हैं मैमल्स के अंदर में ही।
बाकी ये सारे और फीचर्स दिए हुए हैं, प्रेजेंस ऑफ हेयर, गिविंग, और इसके अलावा प्रेजेंस ऑफ मेमोरी ग्लैंड या seven vertebra in the neck, तो ये सभी मैमल्स में होते हैं। फिर अगला देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि डैश चार कोष्ठीय हृदय युक्त गर्म रक्त वाले प्राणी होते हैं। तो ये देखिए जितने भी स्तनधारी जीव जो होते हैं, इसको मैमल्स हम लोग बोलते हैं हम लोग, तो ये जो आपके रहते हैं तो ये जैसे फोर हार्ट चैम्बर के रहते हैं ये, तो ये जितने भी फोर हार्ट चैम्बर होते हैं तो ये सारे मतलब कि गर्म रक्त वाले में से आते हैं, यानी कि वार्म ब्लडेड ये होते हैं। फिर अगला देखिए दिया हुआ है कि वाटर वीवीपेरा, तो वीवीपेरा क्या होता है, तो देखिए ये ऐसे वर्टिब्रेट्स होते हैं कि जो कि ये, जो बोर्न करते हैं तो वो लाइव होते हैं, यानी कि बेबी जो होती है तो वो आप देखते हो कि वो मतलब लाइव बेबी को वो जन्म देते हैं, एक नहीं ले करते हैं, तो ये बोला जाता है उनको वीवीपेरा बोला जाता है। तो ऑप्शन ए आपका क्या होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे जो है आपका पूछा गया था, ये ANIMAL KINGDOM का थोड़ा सा टॉपिक लंबा आपका हो जाएगा यहाँ पे, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका है कि human belongs to the kingdom. तो ह्यूमन जो है कौन सा किंगडम से बिलोंग करते हैं, जिसमें दिया हुआ है एनिमिलिया, प्लांटी, फंगी और मोनेरा आपका दिया हुआ है। तो हम लोग बिलोंग करते हैं एनिमिलिया किंगडम से, यानी कि ANIMAL KINGDOM से बिलोंग करते हैं हम लोग, जिसमें कि फर्दर और बहुत सारे क्लासिफिकेशन की गई है कोर्डेटा और नॉन कोर्डेटा में, तो उसमें हम लोग आते हैं कोर्डेटा में। तो इसका देखिए क्या होगा, एनिमिलिया आपका हो जाएगा। फिर अगला देखिए दिया हुआ है कि मैमल्स हैव, तो मैमल्स में क्या होती है, इसमें देखिए दिया आपका यहाँ पे कि dry and non glandular skin with feathers. अब दूसरा दिया हुआ इसमें कि ग्रैंडुलर स्किन विथ हेयर्स। तो देखिए जो मैमल जो होते हैं ना, तो ये होते हैं ग्रैंडुलर स्किन विथ हेयर्स के साथ में। तो ऑप्शन टू आपका यहाँ पे क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो देखिए ग्रैंडुलर का इसका मतलब होता है यहाँ पे, ये रिलेट करता है आपका यहाँ पे दैट इज इन्वॉल्विंग ग्लैंड, यानी कि ग्लैंड सेल्स होते हैं साथ में और उसके प्रोडक्ट होते हैं यहाँ पे। और इसका देखिए कैरेक्टरिस्टिक होता है यहाँ पे कि ग्रैंडुलर टिश्यू से रिलेटेड, ग्लैंड और ग्लैंडुलर टिश्यू से रिलेटेड। तो इसका राइट आंसर क्या आपका ऑप्शन टू हो जाएगा। फिर उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है यहाँ पे आपका कि cat belong to the class Mammalia because. तो कैट जो है ये बिलोंग करते हैं क्लास मेमेलिया से, जिसके पीछे रीजन आपको बताना है। तो इसमें देखिए दिया हुआ है कि it gives birth to its young ones and feeds them on its milk. तो ये जो है अपना जैसे जो बेबी होती है इनके, तो ये उनको जैसे ये बर्थ देती है और साथ में उनको मिल्क भी फीड करती है। तो यही जो है आपका, अ, राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि जो मैमल्स होते हैं तो उसमें मेमोरी ग्लैंड होती है और साथ में वो अब बेबी को वो जन्म देते हैं। तो राइट आंसर क्या है इसका ऑप्शन ए हो जाएगा। तो इसी कारण कैट जो बिलोंग करते हैं मेमेलिया क्लास से। और बाकी आप इसमें आप ऑप्शन जो दिया हुआ था आप इसको इग्नोर कर सकते हैं यहाँ पे। फिर इसके बाद देखिए दिया हुआ है कि elephants, bear and rhino are examples of. तो ये एलिफेंट, बियर और राइनोसेरस जो है, ये सारे एग्जाम्पल किसके आते हैं, ये सारे मैमल्स के एग्जाम्पल आपके हैं, यानी कि स्तनधारी जीव कहलाते हैं। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा।
फिर उसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका है कि which one of the following does not belong to the same class as other. तो कौन सा इनमें से जो है सेम क्लास से बिलोंग नहीं करता है बाकी और के कंपैरिजन में। तो इसमें देखिए दिया हुआ है कैट, टाइगर, लिजर्ड या फिर माउस है। तो देखिए जो लिजर्ड जो होते हैं ना, तो ये आपके आते हैं जैसे कि ये रेप्टाइल्स कैटेगरी के अंदर में आता है, और बाकी जैसे कैट, टाइगर और माउस है तो ये आते हैं सब मेमेलिया किंगडम से। तो इसका राइट आंसर क्या आपका हो जाएगा, ऑप्शन सी, यानी कि ऑप्शन थ्री आपका हो जाएगा यहाँ पे। तो thank you दोस्तों, आपको कैसा लगा ये लेक्चर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना, और आगे भी हम आपको इसी तरीके से लेक्चर प्रोवाइड करते रहेंगे। और बायोलॉजी का देखिए इसके बाद आपका एक दो लेक्चर आपका और रहेगा, इसके बाद जो है आपका पूरा कंप्लीट आपका हो जाएगा बायोलॉजी। फिर इसके बाद हम लोग केमिस्ट्री भी स्टार्ट करेंगे और साथ में फिजिक्स का भी क्लास हम आपको प्रोवाइड करते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, pdf हमने देखिए ऑलरेडी इसका प्रोवाइड कर दिया है, आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक इसका आपको मिल जाएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।